और अब बात करेंगे दिल्ली NCR में प्रदूषण की।
पंजाब में जलती पराली, दिल्ली में सांसों की इमरजेंसी। दिल्ली NCR में प्रदूषण की वजह से लोगों को परेशानी हो रही है। दिल्ली NCR में लगातार दूसरे दिन प्रदूषण खतरनाक स्तर पर पहुंच गया है। आज दिल्ली में आनंद विहार समेत कई इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स 400 के पार दर्ज किया गया है।
और दिल्ली में कल कई जगहों पर AQI साढ़े चार सौ के पार पहुंच गया था। आज हवा चलने से कल के मुकाबले थोड़ी सी राहत जरूर मिली है, लेकिन NCR के बाकी शहरों की जो हवा है अभी भी जहरीली बनी हुई है।
ये तस्वीरें आप देख रहे हैं इंडिया गेट, अक्षरधाम, लोधी रोड, आनंद विहार की। देखिए किस तरह से गैस के चैम्बर में तब्दील हो गए हैं दिल्ली NCR के ये इलाके। हालांकि आज जब सुबह हम अपने घरों से बाहर निकले तो धुंध कम थी, Pollution की धुंध कम थी और ऐसा लग रहा था कि कल से आज बेहतर हालात हैं। जब एयर क्वालिटी इंडेक्स देखा हमें तो तस्वीरें और आंकड़े भी यही दर्शा रहे हैं कि कल ज्यादा Pollution था, कल हवा में ज्यादा Pollution के पार्टिकल्स थे, लेकिन आज स्थिति थोड़ी बेहतर है, लेकिन खतरनाक की कैटेगरी में ही।
बिल्कुल।
दिल्ली NCR में प्रदूषण से कोई राहत नहीं मिली है। एयर क्वालिटी इंडेक्स 400 के पार बेहद खतरनाक स्तर पर पहुंच चुका है। आज भी दिल्ली में सुबह से धुंध की मोटी चादर छाई हुई है। सुबह आलम यह था कि इंडिया गेट धुंध की चादर में छिप गया था। लगभग ऐसा ही नजारा अक्षरधाम, लोधी रोड जैसे तमाम इलाकों में देखने को मिल रहा है। प्रदूषण की मार के कारण लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। कल दिल्ली और NCR में एयर क्वालिटी इंडेक्स 450 के करीब पहुंच गया था। आज हवा चलने से थोड़ी सी राहत जरूर मिली है, लेकिन मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक दिल्ली को शुक्रवार तक ज्यादा राहत नहीं मिलने वाली है। पंजाब में पराली जलाए जाने की घटना बढ़ने से दिल्ली की हवा और जहरीली बनती जा रही है।
तो दिल्ली NCR में सांस लेना मुश्किल होता जा रहा है और हम आपको जरा ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं कि राजधानी और आसपास की हवा में कितनी आखिरकार जहरीला हो चुका है। तो AQI दिल्ली का देखिए, एयर क्वालिटी इंडेक्स 400 के ऊपर है। नोएडा में तीन सौ पचानवे, लगभग 400 इसको पकड़ लीजिए। वैसी तरह से गाजियाबाद में भी तीन सौ उनचास, उनसठ तक पहुंच चुका है। गुरुग्राम की बात करते हैं तो ऑलमोस्ट ये आप देखिए तीन सौ सत्तानवे यानी कि 400 के करीब है। फरीदाबाद में भी 422 है। तो कुल मिलाकर दिल्ली NCR के आसपास तमाम जो शहर हैं, दिल्ली ले लीजिए, गाजियाबाद ले लीजिए, नोएडा ले लीजिए, फरीदाबाद ले लीजिए, गुरुग्राम ले लीजिए, हर जगह पे आपको जो अगर निकालेंगे ना एवरेज तो 400 के आसपास ही नजर आ रहा है। और ये सबसे बड़ी बात इसलिए है क्योंकि दिक्कत इसलिए हो रही है क्योंकि जो पंजाब में पराली जलाई जा रही है उसकी वजह से जो धुआं जो यहां शिफ्ट हो रहा है। अब बात आती है कि लोग लगातार सवाल उठा रहे हैं कि जब दिवाली के टाइम पे जब पटाखे नहीं फोड़ने दिया गया उस वक्त कितनी एयर क्वालिटी इंडेक्स में आप देख रहे थे रेटिंग थी और अब जितना देख रहे हैं रेटिंग उसमें कितना डिफरेंस आया है।
अगर दिल्ली की बात करें तो आनंद विहार दिल्ली में सबसे प्रदूषण का हॉटस्पॉट बनता नजर आ रहा है। आनंद विहार में 399 लगभग यानी कि 400 पकड़िए कि यहां पर हो चुका है और आईटीओ में भी देखिए तीन सौ उनासी, नवासी हो गया है और तीन सौ इक्यानवे हो गया द्वारका। तो कुल मिलाकर 400 के आसपास, बवाना में 403 है। तो दिल्ली के लगभग जो हॉटस्पॉट्स हैं, वजीरपुर में देखिए 416, ये कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर काफी फैक्ट्रीज भी हैं, इसी वजह से यहां पर ये लेवल हमेशा हाई रहता है। 388 हो गए ओखला के पास लोधी रोड की, जो मानिए कि हार्ट ऑफ लुटियंस दिल्ली में पड़ता है, वहां पर भी 338 तक दिखा रहा है। आनंद विहार में 399 और साथ ही आईटीओ में तीन सौ नवासी। हमारे संवाददाता जतिन ने एक रिपोर्ट भेजी, आपको दिखाते हैं।
दिल्ली में Pollution लगातार वेरी पुअर कैटेगरी में दर्ज किया जा रहा है। बुधवार सुबह की अगर हम बात करें तो एयर क्वालिटी इंडेक्स पीएम 2.5 दिल्ली में Pollution का ओवरऑल तीन सौ चौवन दर्ज किया गया है, जो कि वेरी पुअर कैटेगरी में आता है। हालांकि बीते कुछ दिनों से दिल्ली में जिस तरीके से प्रदूषण की का स्तर बढ़ा है, उसके देखते हुए लगातार दिल्ली में प्रदूषण का स्तर वेरी पुअर कैटेगरी में दर्ज किया जा रहा है। हालांकि मंगलवार को दिल्ली के अलग-अलग इलाकों की अगर हम बात करें तो Pollution का जो लेवल है वो 500 पार चला गया था। कुछ इलाकों में 450 के आसपास Pollution का स्तर था। मंगलवार की तुलना में बुधवार को हालत थोड़ी सी सुधरी है, लेकिन अभी भी दिल्ली में जो Pollution लेवल है वो वेरी पुअर कैटेगरी में दर्ज किया जा रहा है। आप ये कर्तव्य पथ की तस्वीर देख रहे हैं। कल हमने देखा था कि विजिबिलिटी बहुत कम हो गई थी, उस कल की तुलना में यानी कि मंगलवार की तुलना में हालत थोड़े सुधरे हैं, लेकिन अभी भी दिल्ली में प्रदूषण का जो स्तर है वो लोगों की सेहत के लिए बेहद हानिकारक है। अभी भी आपको हल्का कोहरा दिल्ली की सड़कों पर नजर आ जाएगा। हालांकि मौसम विभाग का कहना है कि थोड़ी हवा बिल्कुल चली, उसी के चलते हल्की फुल्की राहत दिल्ली वालों को मिली है, लेकिन आने वाले दिनों में हवा जैसे जैसे नहीं चलेगी वैसे वैसे दिल्ली में प्रदूषण का स्तर और भी खतरनाक श्रेणी में दर्ज किया जाएगा। आप देखेंगे इंडिया गेट की तस्वीर है। अमूमन हम देखते थे कि सुबह के समय सैर करने लोग बड़ी संख्या में इंडिया गेट पहुंचते थे, लेकिन अब आपको लोग यहाँ से नदारद दिखेंगे, क्योंकि जिस तरीके से Pollution का स्तर दिल्ली में बढ़ता जा रहा है वो कहीं ना कहीं लोगों की सेहत के लिए हानिकारक है। जो जगह सुबह मॉर्निंग वॉक करने वालों के लिए भरी रहती थी, अब वहां पर इक्का दुक्का लोग ही आपको नजर आते हैं। हालांकि डॉक्टर्स का भी ये कहना है कि अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो प्रॉपर, अ, जो प्रिकॉशन है वो लेकर निकले, फेस पर मास्क लगाकर निकले, क्योंकि मौसम विभाग का साफ तौर पर कहना है कि जिस तरीके से हवा की गति है उसको देखते हुए आने वाले दिनों में दिल्ली में प्रदूषण का स्तर और भी खतरनाक हो सकता है। कैमरामैन अश्वनी के साथ जतिन शर्मा, IndiaTV, दिल्ली।
जतिन की इस रिपोर्ट में इंडिया गेट का हाल आपने जाना। अब आपको अक्षरधाम इलाके की रिपोर्ट दिखाते हैं, जिससे आप समझ जाएंगे कि राजधानी में इस वक्त किस तरह हालात बने हुए हैं, कैसे वो गैस चैम्बर में तब्दील हो चुकी है।
बुधवार सुबह भी दिल्ली के कुछ इलाकों में Pollution का स्तर 400 के पार नजर आया। इस वक्त हम मौजूद हैं अक्षरधाम मंदिर और पटपड़गंज इलाके के पास और आपको एयर क्वालिटी इंडेक्स पहले दिखाते हैं। आप यहाँ देखेंगे कि पटपड़गंज इलाके में सुबह के समय जो पीएम 2.5 है वो 414 दर्ज किया गया है। हालांकि मंगलवार हमने देखा था कि दिल्ली के कुछ इलाकों में जो पीएम 2.5 था वो 450 के पार था और नरेला बुराड़ी जैसे इलाकों में यही पीएम 2.5 500 के पार पहुंच गया। लेकिन बुधवार सुबह भी दिल्ली के कई इलाके हैं जहां पर पीएम 2.5 400 पार नजर आया। तस्वीरें आप देख सकते हैं, अक्षरधाम मंदिर की तस्वीरें हैं। आपको स्मॉग अक्षरधाम मंदिर के आसपास नजर आ जाएगा। यही प्रदूषण की लेयर है जो कि लोगों की सेहत के लिए बेहद हानिकारक है। दूसरी तरफ आप ये मेरठ एक्सप्रेसवे की तस्वीर भी देखेंगे तो आपको सड़क पर भी हल्की हल्की धुंध नजर आ जाएगी। हालांकि मौसम विभाग का कहना है कि मंगलवार की तुलना में बुधवार को हवा थोड़ी चली है, जिस वजह से लोगों को हल्की राहत Pollution से बिल्कुल मिली, लेकिन दिल्ली में प्रदूषण का स्तर अभी भी वेरी पुअर कैटेगरी में दर्ज किया जा रहा है। मौसम विभाग का ये भी कहना है कि आने वाले दिनों में Pollution लोगों को और परेशान कर सकता है, क्योंकि हवा की जिस तरीके की गति है आने वाले दिनों में वो और कम होती नजर आएगी, जिस तरीके का प्रिडिक्शन मौसम विभाग कर रहा है। लेकिन दिल्ली में प्रदूषण की सबसे बड़ी वजह क्या है, ये सब सवाल लोगों से पूछा जाता है तो लोगों के अलग-अलग जवाब है। लोगों का कहना है कि पराली सबसे बड़ी वजह है कि पंजाब में जिस तरीके से पराली की घटनाएं बढ़ रही हैं, रोजाना इस तरीके की तस्वीरें पंजाब से सामने आती हैं कि जब पराली वहां पर जलाई जाती है और उसी का असर है कि दिल्ली एक गैस चैम्बर में तब्दील होता हुआ नजर आ जाता है। हालांकि प्रशासन तमाम दावे कर रहा है कि वो प्रदूषण को रोकने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। दिल्ली में जरूरी चीजों को छोड़कर बाकी का जो कंस्ट्रक्शन साइट्स है सभी पर बैन लगा दिया गया है और जिस जगह पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट हो, हाईवे का प्रोजेक्ट हो, अस्पताल बनने का प्रोजेक्ट हो, उन जगहों पर तमाम नॉर्म्स तय किए गए हैं कि वहां पर वहां से Pollution ना फैले। इसको देखते हुए कमेटी का भी गठन किया गया है। लेकिन उसके बावजूद दिल्ली में प्रदूषण का स्तर वेरी पुअर कैटेगरी में दर्ज किया जा रहा है, जो कि लोगों की सेहत के लिए बेहद हानिकारक है। कैमरामैन अश्वनी के साथ रतन शर्मा, IndiaTV, दिल्ली।
और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं मयूर विहार की, यानी कि जहां पर जतिन शर्मा मौजूद थे, ठीक उसके पास ही ये सटा हुआ इलाका है मयूर विहार। और यहाँ भी आप देख सकते हैं कि काफी स्मॉग नजर आ रहा है, धुंधला नजर आ रहा है। उसकी वजह है Pollution, और Pollution की वजह से आपको बता दें कि लोगों को दिक्कतें तो होंगी, लेकिन इसका जो सोल्यूशन है वो क्या है वो अभी तक नहीं निकल पाया, क्योंकि हर साल इसी मौसम में सर्दियां जैसे आती हैं एक बड़ा इशू बनता है, लेकिन इसका सोल्यूशन निकलता नहीं है।
लोग हैं, बुजुर्ग लोग हैं, उनके लिए ज़्यादा दिक्कत है।
आप।
बताइए कि बाहर निकलना पड़ता है ऑफिस जाने के लिए, ऐसे में किस तरह की परेशानियाँ आप फेस करते हैं जब Pollution ज़्यादा होता है खास करके?
जी। हम्म। जैसा पहले मैंने बताया कि सांस लेने में दिक्कत होती है, मेन तो यही है, और ज़्यादा दिक्कत तो यही होती है, और तो क्या, Pollution के डस्ट पार्टिकल्स अंदर जाते हैं और जुकाम, निमोनिया जिनको ज़्यादा होता है।
तो दिल्ली वासियों को आपने सुना। इसी बीच दिल्ली में हवा इस वक्त रेड जोन में है, इस खराब कैटेगरी में है और सरकार ने वायु प्रदूषण से निपटने के लिए ग्रेडेड एक्शन प्लान यानी कि ग्रैप को लागू कर दिया है। और इस वक्त दिल्ली एनसीआर की अगर बात की जाए तो गैस चैम्बर में तब्दील हो चुका है। तीसरा चरण ग्रैप का इस वक्त चल रहा है। और साथ ही आपको बता दें कि जो खनन गतिविधियां हैं उस पर रोक लगा दी गई है और राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके तहत छूट मिली है। तो ये वो तमाम चीजें हैं, गाइडलाइंस हैं, प्रोज एंड कॉन्स हैं जो देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा जो हॉट मिक्स प्लांट हैं उनमें रोक लगा दी गई है, राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े प्रोजेक्ट को लेकर छूट मिली है। वहीं परियोजनाएं तमाम ऐसी हैं जिनको रोक दिया गया है, जो प्राइवेट कंस्ट्रक्शंस हैं उन्हें रोक दिया गया है और डेमोलिशन का जो काम है अगर वो करता हुआ कोई पाया जाएगा तो उस पर जुर्माना लगाया जाएगा। साथ ही hot mix plant, stone crusher के अलावा खनन से जुड़ी सारी गतिविधियों पर रोक लगा दी गई है। अगर AQI लगातार 400 से ऊपर रहा तो ये रोक जारी रहेगी। डीजल से चलने वाली कारों की नो एंट्री कर दी गई है क्योंकि इससे भी प्रदूषण बढ़ता है, इसका असर भी देखने को मिलता है। और साथ ही क्योंकि 400 से ज्यादा बहुत सारे ऐसे दिल्ली में इलाके हैं जहां पर AQI देखने को मिल रहा है। फरीदाबाद की बात की जाए, एनसीआर के इलाके 422 सबसे ज्यादा वहां पर दर्ज किया गया है। कुछ जगह स्तर तीन सौ नवासी है, कुछ जगह तीन सौ निन्यानवे है, कुछ जगह 403 है। इसलिए ये एहतियातन कदम उठाए गए हैं। पचास फीसद कर्मचारी ही दफ्तर आएंगे अगर 400 से ज्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स हर जगह पर देखने को मिला। हालांकि ग्रैप के तहत चौथा स्टेज लागू जब होगा तब भी कुछ ऐसे ही कदम उठाए जाएंगे जिनमें ट्रकों की एंट्री पर रोक लगा दी जाएगी। केवल सीएनजी और इलेक्ट्रिक ट्रकों को ही दिल्ली में घुसने की इजाजत होगी। और अमित, और किस तरह से कदम उठाए जाएंगे बताइए।
अगर ये नौबत आई तो ग्रैप फोर स्टेज के नियमों के मुताबिक केवल 50 परसेंट कर्मचारी को ही दफ्तर जाने की इजाजत दी जाएगी और बाकी को वर्क फ्रॉम होम करना होगा।
मौसम के कारण डस्ट पार्टिकल नीचे आ जाते हैं, उसके कारण तो हो रहा है, पूरी तरीके से नहीं रोका जा सकता, लेकिन सरकार अपने प्रयास कर रही है।
यह आदेश जारी हो सकता है। यही नहीं, ग्रैप के फोर्थ स्टेज लागू होने पर यानी कि चौथा स्टेज लागू होने पर <coughs> गाड़ियों को ऑड इवन के फॉर्मूले हिसाब से चलाया जाएगा, यानी कि एक दिन में सबसे लास्ट ऑड नंबर वाली गाड़ियां चलेंगी और अगले दिन इवन नंबर
बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। एक
इवन
चलेंगी,
महीना तो बड़ा मुश्किल है,
नंबर।
जिसके बारे में दिल्ली लोग, दिल्ली के लोग वाकिफ हैं।
बाद में धीरे धीरे।